जय हिंद। आज Canada और India के मसले को तीन चार दिन हो चुके हैं लगभग, और मामला थोड़ा सा शांत जरूर हुआ है, लेकिन अभी पूरी तरह निपटा नहीं है और मेरे ख्याल से इसको लगेगा समय। अब वहीं ओटावा में खालिस्तानियों ने प्रोटेस्ट का आह्वान किया है और पहली बार ऐसा हुआ है कि इंडियन हाई कमिश्नर और कमीशन और इंडियन जो संस्थानें हैं उनके आसपास बैरिकेडिंग करी गई है। वायलेंट प्रोटेस्ट हो सकता है, इस अंदेशे से ये कार्रवाई करी गई है। लेकिन point to be noted is कि ऐसा पहली बार हुआ है। इससे पहले भारत ने, भारत के उच्चायोग ने कई बारी इस चीज़ का खदशा जाहिर किया, लेकिन Trudeau सरकार के ऊपर जू नहीं रहेंगी। लेकिन इस बार ऐसा हुआ है कि सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स कुछ पुख्ता किए दिखते हैं। अब ये कहानी इन तीन चार दिन के बाद कहां बैठी, इसमें सबसे बड़ा कल्प्रिट कौन है, क्या है, इसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। और इस पूरे प्रकरण में भारत की अभी तक की नीति क्या ये सफल रही है या इसको चेंज करने की जरूरत है। तो सबसे पहले कि इसके पीछे बड़ा नायक कौन है। अब जैसा कि हमें पता लगा कैनेडियन अथॉरिटीज के थ्रू कि ये उनको फाइव आईज के जरिए इंटेलिजेंस मुहैया कराई गई थी। अब ये फाइव आईज क्या है, पांच आंखें, आईज, ये दरअसल पांच मुल्कों का एक पैक्ट है इंटेलिजेंस शेयरिंग को लेकर। ये पांच मुल्क हैं, इनको एंग्लोफोन, एंग्लोस्फीयर भी कहा जाता है। बेसिकली इंग्लैंड के ऊपर राज किए हुए ये मुल्क हैं, इंग्लिश स्पीकिंग मुल्क हैं, वाइट मुल्क हैं। इनमें ये हैं Canada, यूएस, ब्रिटेन खुद और ऑस्ट्रेलिया एंड न्यूजीलैंड। इनके बीच में ये इंटेलिजेंस शेयरिंग का मुआहदा बहुत पुराना है। सबसे पहले बहुत किसी ज़माने में, इनफैक्ट not किसी ज़माने में, 1941 टू बी प्रिसाइज, ये अमेरिका और यूके के बीच में हुआ था और धीरे धीरे फिर ये इसमें लोग जुड़ते गए और फिफ्टीज, लेट फिफ्टीज के दशक में ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड इसमें जुड़े। हाल ही में इसमें India को भी शामिल करने की बातचीत कही गई कि India और जापान को भी इस फाइव आईज में जोड़कर सेवन आईज कर दिया जाए, लेकिन वो आगे बात नहीं बढ़ी और क्यों नहीं बढ़ी ये अगले किसी डिस्कशन का हिस्सा करते हैं, बातचीत का हिस्सा बनाएंगे, लेकिन बहरहाल वो ज़रूरी नहीं है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि फाइव आई में के ज़रिए Canada को ये पता लगा कि इसमें हिंदुस्तान का राजनयिक इन्वॉल्व हो सकता है और इसके ऊपर ये पूरा गेम खेल दिया गया। दरअसल Trudeau साहब ने भी उम्मीद नहीं करी थी कि एक इतना रायता फैल जाएगा, लेकिन अब पूरी तरह फैल गया। और जितने भी ये लेख, आर्टिकल्स और लोगों के बयान अगर आप सुनेंगे तो इसमें कोई शक नहीं रहता कि इस रायता फैलाने में अहम किरदार यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का रहा है। अब यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का रोल ऐसा क्यों रहा? अभी हाल ही में जो बाइडन हिंदुस्तान आए, जी ट्वेंटी हुआ और हर बार जब वो हिंदुस्तान का जिक्र करते हैं तो हिंदुस्तान को नेचुरल एलाई के तौर पर पेश करते हैं। नेचुरल एलाई है, डेमोक्रेसी का हवाला देते हैं। तो ये नेचुरल अलाई के साथ में ये पीछे से ये कैसे गेम खेला, क्यों खेला और Canada को सामने फेस बनाकर क्यों रखा गया? दरअसल इसका कारण ये है कि हिंदुस्तान अभी भी काबू नहीं आ रहा है। हिंदुस्तान अपनी स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी, जियोपॉलिटिकल ऑटोनॉमी बना के रखे हुए है, बरकरार रखे हुए है। अमेरिका ने पुरजोर कोशिश कर ली कि क्वाड को एक मिलिट्री अलायंस में कन्वर्ट कर दिया जाए, लेकिन India यानी भारत इसके बिल्कुल खिलाफ है और इसको एक कल्चरल और उस तरीके से रखना चाहता है। मिलिट्री अलायंस के तौर पर ये कतई भी इस क्वाड को बनने नहीं देना चाहता। इनफैक्ट इसी की वजह से, इसी इसी मजबूरी की वजह से इन्होंने ऑकस बनाया, that is Australia, UK and United States. ये ऑकस एक uh, एक ग्रुपिंग है, डिफेंस अलायंस है और चाइना को फोकस में रखते हुए ये डिफेंस अलायंस की गई है, क्योंकि हिंदुस्तान क्वाड को डिफेंस अलायंस, मिलिट्री अलायंस बनने नहीं दे रहा था। तो ये एक परेशानी है। उसके बाद जो परेशानी आती है वो यूक्रेन को लेकर आती है। जैसा हम जानते हैं कि जी ट्वेंटी के डिक्लेरेशन में रशिया का जिक्र नहीं होने दिया और वो हिंदुस्तान की वजह से उसका जिक्र नहीं हुआ। ये भी यूनाइटेड स्टेट्स को बहुत खलता है और यूनाइटेड स्टेट्स इन चीज़ों से खुश नहीं है, परेशान है। फिर वो देखता है कि हिंदुस्तान की तरफ नरमी बरतने से हिंदुस्तान ने आर्टिकल 370 को हटा दिया और कश्मीर के अंदर जो पाकिस्तान का टेररिज्म था उसको 99% फीसदी कंट्रोल कर लिया, काबू कर लिया। उससे भी वो खुश नहीं है। दरअसल ये एक ऐसा इशू है जिसके जरिए भारत की सरकारों की पूंछें मरोड़ी जाती थी, उन पे दबाव बनाया जाता था।
इस सरकार ने इस दबाव को भारत के ऊपर से हटा दिया है। तो ये चीज़ें किसी भी हालत में पसंद नहीं आ रही हैं। ये भी पसंद नहीं आ रहा है कि चाइना एक मजबूरी बन गई है और इस मजबूरी का फ़ायदा हिंदुस्तान उठा रहा है, इकोनॉमी में उसकी बढ़त हो रही है, बेहतरी हो रही है, ये भी उन लोगों को पसंद नहीं आ रहा है। तो ये तो खैर और चीज़ें नहीं, लेकिन जैसा मैंने बोला कि एक तो मिलिट्री अलायंस और दूसरा आपका रशिया के साथ में दोस्ती ना टूटना। अभी भी रशिया के साथ अपनी दोस्ती बरकरार रखे हुए रखा हुआ भारत ये अमेरिका की आंखों में चुभ रहा है। तो हिंदुस्तान को डाउन करने का तरीका, हिंदुस्तान की मॉरल असेंडेंसी को कमज़ोर करना, और वो कैसे कमज़ोर होगी, वो इस तरीके से कमज़ोर होगी कि भारत को गैर कानूनी तरीके से अपनी, अपने मुद्दों को हासिल करने वाला मुल्क साबित कर दिया जाए। तो क्या ये इसमें सफल हुए हैं या नहीं हुए हैं, ये हम सबको मालूम है। जिस तरीके से Trudeau साहब के खिलाफ उनके ऑपोजिशन लीडर्स, कंजर्वेटिव पार्टी के ऑपोजिशन लीडर का बयान, उसके बाद और नेताओं के जो बयान आए हैं, उससे ये साफ जाहिर है कि Trudeau जो चाहते थे वो संभव नहीं हो पाया। फाइव आईज के अंदर एक आंख को छोड़कर बाकी जो तीन आंखें थीं, एक Canada एक यूएस, इन दो को छोड़कर बाकी जो तीन आंखें थीं उन्होंने Trudeau साहब को आंख नहीं मारी। और इस वजह से आप ये कह सकते हैं कि अमेरिका का ये दाव फेल हो गया। Trudeau को इसमें ये एडवांटेज ये लग रहा था कि अगर इस तरीके से वो खेलेंगे तो शायद उनको सिंपैथी वोट गैदर होंगे, उनकी पॉपुलैरिटी बढ़ेगी, लेकिन उनकी पॉपुलैरिटी और घटी है। और सोने पे सुहागा तब हो गया जब इन्होंने नाजी जर्मनी के एक भूतपूर्व सैनिक को स्टैंडिंग ओवेशन दिलवाया कैनेडियन पार्लियामेंट के अंदर, हाउस ऑफ कॉमन्स में। इससे भी Trudeau साहब की बहुत ज़बरदस्त थू-थू हुई है। Trudeau साहब कोशिश कर रहे हैं कि भारत के साथ और रिश्ते ना बिगड़ें, लेकिन मामला बहुत आगे तक निकल गया है। हिंदुस्तान ने इस चीज़ को बहुत गंभीरता से ले लिया है। अब Trudeau साहब को भी समझ नहीं आ रहा कि क्या करें, और इसका सबसे बड़ा नुकसान हो रहा है वो Canada के अंदर बसने वाले पंजाबी मूल के, Sikh मूल के टू बी प्रिसाइज लोग हैं, डायस्पोरा है, जिसके रूट्स Punjab से जुड़े हुए हैं, लेकिन इस तमाशे के चलते वो ना त्योहारों के टाइम में आ पाएंगे, ना वो अपने रिश्तेदारियों में अदरवाइज आ पाएंगे, ना अपने रिलीजियस कमिटमेंट्स को पूरा करने के लिए आ पाएंगे, और ये तकलीफ अब उनके लिए बढ़ेगी और Trudeau सरकार के लिए भी इसी तरीके से तकलीफ और ज़्यादा बढ़ेगी। ये बात और है कि खालिस्तानियों के ऊपर अब एक प्रेशर बन रहा है और ये प्रेशर का असर हमें जल्दी दिखेगा।
आ, ये पाकिस्तान की शय पर जो भी गेम चला अभी तक वो एक्सपोज हो गया है, उसकी कली खुल चुकी है, सब लोगों को असलियत मालूम हो गई है और उम्मीद ये है कि इस कली खुलने के बाद लोग इन खालिस्तानियों का विरोध करेंगे, इनको अपनी जगह दिखाएंगे और इनको तवज्जो नहीं देंगे। मैं तो ये कहता हूं at the end of this video कि Trudeau साहब का हमको शुक्रिया अदा करना चाहिए कि उन्होंने इस बात को इस तरीके से उठाया कि अब इंडियन गवर्नमेंट मुस्तैद हो गई है, एक्टिव हो गई है और जितने भी खालिस्तानी और खालिस्तानी सिंपथाइजर्स हैं उनको आइडेंटिफाई किया जा रहा है, उनकी प्रॉपर्टियां जब्त की जाएंगी और सरकारी शिकंजा अब और कसा जाएगा। ओआईसी जो कार्ड है इनका ये रद्द होगा और हिंदुस्तान के खिलाफ एक्टिविटीज़ करने के लिए इनको अब खामियाजा भुगतना पड़ेगा, इनको जवाब देना पड़ेगा और इसका असर इनके बच्चों पर होगा। और I am sure जब ये जूता कसा जाएगा तो इनका अकल और दिमाग ठीक होगा। अब इसी के साथ हमें यह भी समझना चाहिए कि भारत की जियोपॉलिटिकल इंपॉर्टेंस बहुत ज़बरदस्त है। भारत की जो अभी ट्रेजेक्ट्री जिस पे चल रहा है, इकोनॉमिक प्रोग्रेस होना लाजमी है। बहुत बड़ा पावर हाउस बनेगा आने वाले समय में। हमारा जो दुश्मन मुल्क है वो अभी कमज़ोर हो चुका है। अरब मुल्कों के साथ हमारे रिलेशंस इंप्रूव हो रहे हैं, चेंज हो रहे हैं। तो पूरा जो जो कैनवस है वो पूरा बदली हो रहा है और वो भारत के तरफ खड़ा नजर आ रहा है, चाहे वो अरब मुल्क हों, ये वो लोग हैं जो आ, India को आ, कोई मौका नहीं छोड़ते थे नीचा दिखाने में, ओआईसी में या जीआईसी में, जीसीसी में। आ, तो ये अब भारत के साथ हैं, भारत के साथ अलाइंड है। इजराइल भारत के साथ फुल्ली अलाइंड है। पूरे साउथ एशिया के अंदर जापान जैसा मुल्क भारत के साथ अलाइंड है। ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और यूनाइटेड किंगडम्स, फ्रांस, ये पूरी तरह अलाइंड है। अमेरिका की बहुत बड़ी मजबूरी है, वो India को नज़रअंदाज नहीं कर सकता। और Canada की बहुत बड़ी बेवकूफ़ी हुई जो अमेरिका का मोहरा बनकर उसने ये कदम उठाया। एट the end मैं ये कहूँगा कि इतना सब कुछ चला, ये गलत फहमी ना हो किसी को कि Sikh भाई जो हैं वो सब इसी तरीके से हैं, वो इसी सपोर्ट में हैं। उनकी वॉइस नहीं है अभी कोई, Punjab में कोई ऐसा सख्त लीडर नहीं है जो अपने अपनी अपनी जो सिखी का ट्रू फॉलोअर हो और इनको सही मार्ग दिखा सके। ये बेचारे अभी भटके हुए लीडरलेस लोग हैं, लेकिन दिल से ये बहुत मोहब्बत वतन और पेट्रियाटिक लोग हैं। इस पे किसी भी हालत में किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए। ये जो भी प्रकरण हुआ है ये चंद मुट्ठी भर लोगों की तरफ से हुआ है जो Punjab में मिलिटेंसी के दौरान पाकिस्तान के चंगुल में फंसकर अपने फ़ायदे के लिए इन्होंने ये कार्रवाई करी। जब यहाँ पर इनके ऊपर शिकंजा कसा गया तो ये लोग भाग के उधर पहुँच गए और वहाँ से उन्होंने एंटी India ड्रामा शुरू कर दिया। तो इसी के साथ मैं ये वीडियो यहाँ पर समाप्त करता हूँ और अगले टॉपिक का इंतज़ार कीजिए। फिर मुलाकात होती है। जय हिंद।